वेल्कम टू ग्यान सेवर 24 स्वाज हम लोग देखेंगे एडुटेडिया करेंट अफेयर का प्रेक्टिस शेक्ट नमर नौव जो किस में दिया हुआ है दोहजार तेश के जनवरी से फरवरी दोहजार तोच चौबिस तक का करेंट अफेयर है ठीक है तो चलिए हम लोग इसक सावित किया गया है जहां ग्राहक विभिन कंपनियों द्वारा दिये गए कई विकल्पों में से एक उपियुक्त बीमा योजना चुन सकता है ठीक है तो यह कौन सा ऐसा प्लेट फार्म के द्वारा दिया गया है जिसमें ग्राहक क्या करेंगा विभिन कंपनियों द्वारा चार्टर पर हस्ताक्षर किया है लिप्टा को गोर्मा गोर्मा चार्टर पर हस्ताक्षर किया है तो किस ने यह हो जाएगा माली बुर्किना फाशो और नाईजर ने किया है नेक्श कोश्चन देखते हैं दिया कि निमनलखित मंदिरों पर विचार करें होईशल मंदिर चन्न चन्ना केशो मंदिर और केशो मंदिर इस मंदिर में किस मंदिर को होयशल के पवितर शमू के तहत युणुष को विश्व के पवितर समूं के तहत युनुशकों मिस्तामिल किया गया है तीनों को नेक्ट है कि जी सेवंटि सेवन प्लस चीन सीखर सम्मेलन दोहजार देस का मेज़बान देस कौन सा था दो ये कौन सा मेज़बानी किया था ये जो सम्मेलन प्रदान मंत्री ने पुराने संसत भवन के नाम की घोषना की जिसे नाम दिया गया है क्या नाम दिया गया ने संसत का तो संबिधान शदन नेक्श कोश्चन देखते हैं दिया हुआ है कि प्रले मिशाइल के संदर्ब में कथन पर विचार कीजिए प्रले मिशाइल के संदर्ब में क्या सही होगा या एक स्वदेशी या कम दोरी की सता से सता पर मार कर शकने वाली बालेश्टिक मिसाइल है बिल्कुल सही है या 500-500 किलो मीटर तक के लक्षे पर हमला करने के दिये सक्षम है या भारत की पहली शामरिक अर्थ ब्लास्टिक मिसाइल है तो ये भी सही है तो राइट आंसर दी हो जाएगा इसमें से नेक्श कोश्चन है कि एसिया कप 2030 के संभन्ध में कौन सा कथन शत्य है मैं आफ दो सीरीज का पुरशकार कुलदीप यादो को दिया गया है एसिया कप में भारती तीम आठीवी बार चैंपियन बनी है ये भी सही है और एसिया कप 2030 का योजन पाकिस्तान और श्रिलंका में किया गया है ये भी सही है राइट आंसर क्या होगा उपियुक्त साभे ठीक है नेक्स है कि किस कलाकार की पैंटिंग दे स्टोरी टेलर किसी भारती या कलाकार की अब तक की सबसे महांगी कृती बन गई है कौन सी दे स्टोरी टेलर अब तक की सबसे महांगी कृती बन गई है ये हो जाएगा इस खरायट आंसर किया अमरिता सेरगिल इन्हीं की ये पेंटिंग ये अमरिता सेरगिल की Next question देखते हैं दिया हुआ है कि सांथी निकेतन के संदर्भ में निमलिखित कथन पर विछार कीजी सांथी निकेतन के संबंध में तो दिया हुआ है कि इसकी स्थापना रविंदनाथ टैगोर ने की थी बिलकुल या पशी बंगाल के वीरभुम जीले में इस्तित है ये भी सही है शौदी अरब में आयोजित विश्व धरोहर समीती के 45 सत्र के दोरान पशी बंगाल के सांती निकेतन को यूनुस को द्वारा विश्व धरोहर दर्जा दिया गया है ये भी एक्तम करेक्ट है तो राइट आंसर हो जाएगा option number D नेक्ट पॉस्चन है कि नए संसद भवन के सभी 6 प्रवेस द्वारों पर जानवरों की मूर्तियां अभिभावक प्रतिवाओं के रूप में अस्थापित की गई है ठीक है तो कौन सी किस की मूर्ति है जो अस्थापित नहीं की गई है तो इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा सेर की मूर्ति ठीक है गरुन की है अश्व की है गज की है लेकिन सेर की मूर्ति नहीं है अभिभावक के रूप में नेक्ट कोस्टन है कि पीम विश्व कर्मा योजना के संदर्व में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए जिसमें दिया हुआ है कि इसका उदेश्य पारंपरिक सिल्प कौशल को बढ़ावा देना विश्व कर्मा शमुदाय के लोगों कौर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाना है बिल्कुल सही है फिर है कि इसे सितंबर 17 सितंबर 2023 को जब पीम जी नरेंद्र मोदी का जनमदीन के दिन ही लॉंच किया गया था और यह 13,000 करोड रुपए के परिब्याई के साथ किंद्र सरकार द्वारा पूरी तरह से वित्त पोशित किया जाएगा ये भी सही ह और इस योजना में 18 वैवशायों में लगे कारीगरों और सिल्प कारों को शामिल किया गया है ये भी सही है तो राइट आंसर क्या बनने वाला है इसका option number D ठीक है next question देखते हैं दिया है कि नए संसद भवन में कार्यवाही का पहला दिन कब आयोजित किया गया था नए संस 2023 को next question देखते हैं दिया है महिला आरक्षड विधेयक 2023 के संदर्व में निम्न कथनों पर विचार कीजिए क्या हो जाएगा इसका दिया है कि विधेयक संविधान में नय अनुशेद 330A और 332A पेस करने का प्रस्ताव करता है ठीक है ये भी सही है दूसरा है कि आरक्षड अ ये गलत हो जाएगा तीस्ता दिया है कि इसमें लोक सभार राज्य विधान सभाव और दिल्ली विधान सभाव में महिलाओं के लिए कुल सीटों में एक तीहाई सीट आरक्षित करने का प्रावधान है तो ये सही है राइट आंसर एक और तीनिनमे से सही हो जाएगा नेक्ष कोश्चन दिया हुआ है कि नारी सक्ती वंदन अधनियम दोहजर तेज के संदर्व में नेमनली की तकतन पर विचार कीजिए इसके संधर्व में तो नारी शक्ती वंधन अधनियम 2023 के संबंद में जिसमें दिया हुआ है कि राजी सभा में 21 सितंबर 2023 को सर्व शमती से विधेयक पारित किया गया था जी बिल्कुल सही है कि लोक सभा में 20 सितंबर 2030 को विधेयक पारित किया गया था ठीक है और दिया हुआ है कि यह विधेयक नए शंसद भावन में दोनों सदनों द्वारा पारित करे जाने वाला कानून है यहां पिराइट आंसर तीनों हो जाएगा पहला दूसरा और तीसरा तीनों शही है ठीक है राजी सभा में 21 सितंबर को और लोक सभा में 20 सितंबर को और दोनों सदन में द्वारा पारित करने वाला पहला कानून है नेक्स कोश्चन है कि भोजन और पोशन के छेत्र में अनुशंधान और अनुप्रियोग के लिए 2023 नार्मन ई बोरलाग पुरसकार के लिए किसे नामित किया गया है भोजन और पोशन के छेत्र में अनुशंधान और अनुप्रियोग के लिए यह हैं डाक्टर श्वाती नायक को 2023 नार्मन ई बोरलाग पुरसकार से शमानित किया गया नेक्स्ट है कि कनाडाई थिंक टैंक फ्रेजर इंस्टियूट द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कौनसा देश होंग कौंग को पीछे छोड़ते हुए विश्व की सबसे मुक्त और थवेवस्था बन गया है तो ये बन गया है शिंगापूर राइट आंसर शिंगापूर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेल ग्रेड सर्विया में आयो जीत विश्व कुस्ती चैंपियनशिप दोहजर तेईस में भारतिय महिला पहलवान अंतिम पंगाल ने कौनसा पदक जीता है कहाँ पे तो बेल ग्रेड सर्विया में आयो जीत हुआ है जो विश्व कुस्ती चैंपियनशिप दोहजर तेईस में भारतिय महिला अंतिम पंगाल ने कौनसा पदक जीता है यहाँ पे राइट आंसर बनने वाला है कांशे पदक एक उत्तर प्रदेश के पहले अंतराष्टी अब्यापार में देका आयो जन कहां क जो किया गया है ग्रेटर नोइडा में किया गया है राइट आंसर ग्रेटर नोइडा हो जाएगा नेक्स्ट है हाल ही में विग्यान प्रद्योग की और नावाचार के छेतर में नए राष्टिय पुरसकारों के अस्थापना कियी गई है इन पुरसकारों को किस नाम से जान सब्सकैरिये पिया श्राइध युखत दिटायोल। मस्त्य छेहजार मतस्य मतस्य छेहजार हो जाएगा इस मानोव युक्त पंडुब्बी का नाम नेक्षे कि किसने भारत की G20 प्रेशिडेंसी पर एक E-book का People's G20 का नावरण किया है भारत की G20 प्रेशिडेंसी पर एक E-book का नावरण किया गया है जिसका नाम है People's G20 तो ये जो है किसने किया है इस भुक का अनावरण तो ये किया गया है अपुर्व चंद्रा के द्वारा याद रखें अपुर्व चंद्रा के द्वारा किया गया है नेक्ट कोश्चन है कि लोग सभावे महिला आरक्षण बिल नारी शक्ती वंदन अधनियम 122वा संविधान शंसोधन विधेयक किसने पेश किया है तो क्या राइट आंसर हो जाएगा अरजुन मेघवाल याद रखें नारी शक्ती वंदन अधनियम जो है अरजुन मेघवाल के द्वारा पेश किया गया है लोग सभा में नेक्स्ट कि ब्राजील के रियो डी जेनेरियों ने आयो जीत आई एसेस एफ निसाने बाजी विस्व कप 2023 में भारत की इलावे निल वला रिवन ने 10 मीटर एयर राइफल्स रेडी में कौन सा पदक जीता था तो कौन सा पदक जीता है इन्होंने तो राइट आंसर क्या बन जाएगा श्वन पदक ठीक है नेक्स्ट कोश्टन दिया है कि अमेरिका की यूजीन में खेले गए डायमंड लिंग फाइलनल्स में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता इसमें तो अमेरिका की यूजी द्वारा जारी ग्लोबल लीडर पुर्वल सर्वेक्षण के अनुसार विश्व के सबसे लोकप्रियनेता कौन है ठीक है तो मौर्निंग कलसल्ट द्वारा जारी है ग्लोबल लीडर पुर्वल सर्वेक्षण के अनुसार है लोकप्रियनेता कौन है तो राइट आंसर नरेंद मोदी हो जाएंगे नेक्ष दिया है कि विश्व ओजोन दिवस्ट 2023 की थीम क्या थी तो हो जाएगा Monetaryal Protocol Fixing the Ozone Layer and the Reducting Climate Change ठीक है यह हो जाएगा इसका विश्व ओजोन दिवस्ट 2023 की थीम नेक्ष दिया है कि किसने सिंगापुर की Lu Kuan You Exchange Fellowship से सम्मानित किया गया है किसी किया गया है सिंगापुर की Li Kuan You Exchange Fellowship से सम्मानित इसका राईट आंसर हो जाएगा हेमन्त विश्वा सर्मा को हेमन्त विश्वा सर्मा को किया गया है नेक्ष दे कि Kendriya Nagrik उड्डयन मंतरी के द्वारा कहां पर उडान भवन का उदघाटन किया गया है ठीक है तो किंद्री नागरी कुध्यान मंत्री के द्वारा कहां पर किया गया है उडान भवन का उदघाटन तो यह हो जाएगा नई दिल्ली में नेक्स्ट है ICC T20 World Cup 2030 का योजन कहां किया गया है ICC T20 World Cup 2024 का यह हो जाएगा West Indies और अमेरिका में ठीक है ICC T20 World Cup 2024 का योजन West Indies और अमेरिका में संकराचार के 108 फिट उची प्रतिमा की सराज्य में बनाया गया है तो यह बना है मद्यप्रदेश में जुलाई 2023 में किसी लोक माने तिलक राष्टिय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तो किसको सम्मानित किया गया है लोक माने तिलक राष्टिय पुरस्कार से यह हो जाएंगे नरेंदर मोदी को सम्मानित किया गया है नेक्ष कोश्चन देखते हैं दिया हुआ है कि उपरन्यास वेश्टर्न लेन जिसे 2030 भूकर पुरस्कार के लिए सूची बद किया गया है किसके द्वारा लिखा गया है कौन सा उपरन्यास तो वेश्टर्न लेन यह जो है भूकर पुरस्कार के लिए सूची बद हुआ है तो किसने लिखा है वेश्टर्न लेन यह लिखा गया है चेतना मारू के द्वारा राइट आंसर चेतना मारू नेक्ट एक इसरो द्वारा पी एस एल भी सी फिक्टि सिक्स जो है रॉकेट से किस देश के डी एस सार उपगरा को लान्च किया गया है नीच से यह जो किया गया है सिंगापूर का उपगरा को नेक्ट कोश्चन है प्रतिष्ठित छात्र अकादमी पुरसकार स्रेडी के सेमी फाइनल तक पहुँचने वाली फिल्म चमपारन मटन किस भासा में बनी है चमपारन मटन ये जो बनाई गई है हो जाएगा वज्जिका ठीक है वज्जिका में बना है इसकी भासा है वज्जिका नेक्ट के हाली में किस संसथान ने डिजिटल इंडिया आर आई एससी वी संगोष्टी की मेजबाने की है किस संसथान ने किया डिजिटल इंडिया आर आई एससी वी संगोष्ठी की मेजवाने तो ये किया गया है IIT मदराश के द्वारा राइट अंसर IIT मदराश के द्वारा किया गया है नेक्ष्ट एक किस देश के वैग्यानिकों ने LK-99 नामक एक ऐसी समागरी के निर्माड का धावा किया है जो कमरे के तापमान पर अतिचालकता का संचालन कर सकती है ठीक है कमरे के तापमान पर अतिचालकता का संचालन कर सकती है तो ऐसी समागरी का निर्माड जो है किस देश के वैग्यानिकों ने किया है तो राइट आंसर हो जाएगा अगस्ट 2023 में डाबलु एच्चो द्वारा किस देश को ट्रेक ओमा मुक्त घोशित किया गया है किस देश को दाबलु एच्चो के द्वारा यह किया गया है इराक को ठीक है इराक राइट आंसर नेक्स्ट दिया है कि जर्मन के बर्लिन में आयो जित विश्व तिरंदाजी चेंपियंशिप के व्यक्तिगत कंपाउंड सपर्धा में अदिती स्वामी ने कौन सा पदक जीता है इनके द्वारा जीता गया है रिश्वन पदक जर्मन के बर्लिन में आयो जित हुआ तिरंदाजी चेंपियंशिप उसमें जो है व्यक्तिगत कंपाउंड सपर्धा में अदिती स्वामी ने श्वन पदक जीता नेक्ष्ट है पुर्व प्रधान मंतरी और प्राकिस्तान तहरीक ए इनसाफ प्रमुक इमरान खान को किस मामले में तीन साल जेल की सजा सुनाए जाने के बाद गिरकतार कर लिया गया ठीक है तो ये जो है किस मामले में तिन साल की सजय सुनाई गई है तो तोशा खाना मामला में नेक्ष्ट है कि भारत का पहला राष्टी अस्तर का खेल विश्व विद्याले कहां स्थापित हुए राष्टी अस्तर का खेल विश्व विद्याले ये जो किया गया है मनिपूर में है दूसरा है कि विश्व कॉफी सम्मेलन और एक्षपो 2023 का आयोजन कहा किया गया है तो ये किया गया बैंगलोरो में ठीक है बैंगलोरो में किया गया है नेक्स्ट देखते हैं क्वेस्चन है रेफी नीटिव आइकन की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मुल्यवान कमपनी कौन सी है रेफी नीटिव आइकन रिपोर्ट के अनुसार बताना है दुनिया की मुल्यवान कमपनी कौन सी हो जाएगी ये है एपल नेक्स्ट की हाली में युनुशको ने किस देश के सहर वेनिस और उसके लैगून को खत्रे में होने की कारड इसे विश्व विराशत की सूची में जोडने की सी फारिज की है ठीक है किस देश के सहर वेनिश और उसके लैगून को ये हो जाएगा राइट आंसर इटली के ठीक है नेक्ष्ट दिया है कि दक्षड एसिया में पहला सेंटर फॉर इस्पीसिज सर्वाइवल किस देश में स्थापित किया गया है दक्षिड एसिया में जो है पहला जो है Center for Spaces Survival किस देश में अस्थाफित किया जाएगा यह हो जाएगा भारत में नेक्ष्ट एक इव निम्ल लिखित में से किस e-commerce company ने स्रीनगर के डल जील पर I have space प्रोग्राम के तहत देश का पहला तैरता हुआ इस्टोर लांच किया है तो किस e-commerce company के द्वारा किया गया है राइट आंसर अमेज़ान इंडिया नेक्ष्ट है कि लोग एवं जन्जाती प्रदर्शन काला महत्स उतकर्ष एवं अंतराष्टी सहित्य उत्स उनमेज का यूजन किस राज में है उतकर्ष और उनमेज का यूजन तो यह किया गया है मध्यप्रदेश में ठीक है नेक्ष्ट है कि सिक्षा मंत्री धर्मेंद प्रधान ने उल्लास एप लॉंच किया तो उल्लास एप का पुड़ जो है पुन रूप क्या होगा फुल फॉम उल्लास एप का इसका हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग लाइफ लॉंग लॉर्निंग फॉर आल इन सोसाइटी से के नंबर सही हो जाएगा देखते हैं क्वेशन नेक्स्ट दिया है कि धर्मेंद प्रधान और एस जैसंकर ने कहां सन्युक्त रूप से स्टडी इन इंडिया पोर्टल का सुभारंब किया जो भारत में अंतराश्टिय विद्यार्थियों के स्ट्राक्षडिक यात्रा को सरल बनाएगा तो ठीक है तो कहां भी इसको एस जैसंकर के द्वारा जो है सुभारंब किया गया इस पोर्टल को स्टडी इन इंडिया पोर्टल का सुभारंब तो यह किया गया है नई दिल्ली में नेक्स्ट है कि दक्षिर एसिया में पहला सेंटर फार सर्वाइवल किस देश में स्थापित किया जाएगा दक्षिर एसिया में का पहला सेंटर फार सर्वाइवल जो है किस देश में इसका रायत आंसर हो जाएगा भारत में ये रहा आज का 50 कोश्चन मिलेंगे नेक्स्ट व लाजीन